ओम स्री गनीशाइन अमदोस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 दिसंबर बंगलवार के राशी फल्क के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके उच्छ इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती है अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्छ में मोड़ने के लिए आपके पास पूरी उरजां और सेन्सक्ती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार रहे आसानी से बनते चले जाएंगे जिस से आपकी आर्थिक इस्तितियां बहतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साती सात आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंग परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सेयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्छे के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेग हो सकती हैं यदि आप नवकरी करते हैं तो कैरियर को लेकर अपार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती है परन्तु परयास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की बी संभावना आज पाई जाती है दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही, साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है, जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रु-ंदरूनी समस्याओं भी हो सकता है, किसी तरयका कोई विवाद चल रहा है, तो सावधान रहने की आज आवशकता है, यदि किसी तरयका कोई कोट मुकदमा या प्रोपर्टी से सम्बंदित कोई विवाद है, तो ज़ादा प्रियास ना करें, अन्यत्षा इस्थि हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महतपूर्ण चीजे के भूलने की भी आज संभवना बन सकती है दोस्तों बेवजा के डर को मन स से निकालें और परिश्रम से कार्रे में जूटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्य था परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मानसिक रूप से ठकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका आसर रिस्तों पर पड़ सकता है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परंतु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती हैं सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नई रिलेशनसिप है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी करे छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आप कर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्र पजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक संपत्ति प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्त में लापरवाही नहीं करनी आज आपको अपनी सहत के मामलों में मिले जुले परणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहां चलाते समय शावधानी बरतें दोस्तो अपने भोजन सामग्री पर रख पाने में सफल हो इसलिए दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजह ना योग करें वयाम करें सवस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हो पाई क्या है दोस्तो आज आप शनान आदिस निरवत रहोने के बाद पीपल के ग्यारा पत्ते लें इसके बाद इन ग्यारा पत्तों को आप साफ जल से धोले या फिर गंगा जल से धोएं इसके बाद आप इन ग्यारे पत्तों पर चंदन या फिर कुम-कुम से प्रभू सिरी राम का नाम लिखें इसके बाद आप इन ग्यारे पत्तों को भगवा भगवान बजरंग बली जी को अर्पित कर दें और साती सात अपनी मनों काम नहीं मांगें जा दोस्तो इतना करने मातर शेही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं समस्त परेशाने उकंत करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी जा दोस्तो आप इस प्रिकार इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान बजरंग बली का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद